आज मैं आपके साथ ना एक बहुत ही अलग तरीके की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और बहुत ही स्पेशल, वो इसलिए क्योंकि इस रेसिपी को ना आप कई तरह के खाने के साथ यूज़ कर ही सकते हैं, लेकिन और भी कई तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे अगर आपको खाना बोरिंग लग रहा है, घर पर कोई सादा सा खाना बना है, तब आप इसका यूज़ करिए, खाने में जान आ जाएगी, स्वाद बढ़ जाएगा। दूसरा, अगर आपको कहीं ट्रैवल पर जाना है, बाहर जाना है, आप इसको लेके जाइए, रास्ते में कोई भी स्नैक्स हो या कोई नाश्ता आप लेके गए हैं उसके साथ, या कोई भी खाना है उसके साथ खाइए, बहुत ही मज़ा आएगा। और तीसरा फ़ायदा ये है कि जब घर पे कोई सब्जी कोई दाल ना बनी हो तब भी आप इसके साथ रोटियां खा सकते हैं। और चौथी ख़ास बात ये है कि आप इसे आराम से छः महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होती। तो भाई तारीफ़ें तो बहुत हो गई, चलिए भाई रेसिपी भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने लगभग दो गांठ मान लीजिए लहसुन की ली है, इनकी कलियों को अलग कर लिया है। अगर मैं बात करूँ तो लगभग 20 से 25 कलियाँ लहसुन की होंगी, थोड़े से बड़े साइज़ की। अब क्या करेंगे, इससे हम ना सारे छिलके जो हैं वो अलग कर लेंगे। मतलब अभी लहसुन को छीलना नहीं है, लेकिन जो मोटे मोटे से छिलके थे ना, मैंने उसको अलग कर लिया है। अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर कुछ चीज़ें लेनी है। तो चलिए मैं बता देती हूँ क्या क्या ले रही हूँ। सबसे पहले हम लेंगे एक कप डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि नारियल का बुरादा, और इतनी ही क्वांटिटी में हम यहाँ पर ले रहे हैं मूंगफली के दाने। तो ये मैंने कच्चे मूंगफली के दाने लिए हैं, आप यहाँ पर रोस्टेड भी ले सकते हैं। और इनके जस्ट आधा, यानी कि हमने एक कप मूंगफली के दाने, एक कप नारियल का बुरादा, तो आधा कप हम लेंगे यहाँ पर सफ़ेद तिल। तिल से फ्लेवर बहुत अच्छा जाएगा और सर्दियों में तो वैसे ही तिल खाने का अपना एक अलग ही मज़ा होता है। और एक चौथाई कप लगभग यहाँ पर दो छोटी चम्मच के करीब मैंने लिया है साबुत धनिया। इन चार चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी। और अब हम गैस को ऑन करते हैं और आज मेरे को लाइटर नहीं मिला तो मैं माचिस से ऑन कर रही हूँ। और यहाँ पर रखेंगे हम एक पैन और इसमें हम डालेंगे 10 से 12 मोटी वाली लाल मिर्च, सूखी वाली जो मिर्च होती है। अच्छा, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर मिर्च मैंने थोड़ी सी ज़्यादा ली है क्योंकि ये मिर्च बिल्कुल तीखी नहीं है, तो थोड़ा मैं ज़्यादा ले रही हूँ। अगर आप तीखी मिर्च ले रहे हैं ना तो थोड़ा सा अपने हिसाब से कम ही लीजिएगा। अब उसी पैन में वापस से हम डालेंगे मूंगफली के दाने और इनको बिल्कुल हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। अगर आपने रोस्टेड मूंगफली के दाने लिए हैं ना तो आपको ये स्टेप करने की ज़रूरत नहीं। मूंगफली के दाने जैसे ही हल्के से रोस्ट हो जाएंगे ना तो इसमें हम डाल देंगे साथ ही में ये जो हमने नारियल का बुरादा, सफ़ेद तिल, इन सभी चीज़ों को हम साथ ही में डाल देंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स मेरी आपसे प्यारी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। वीडियो अच्छा ना लगे तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ कर ज़रूर दीजिएगा। तो देखिए मैंने चारों ही चीज़ों को अच्छे से आ, मिला लिया है और इनको भी हम बिल्कुल धीमी आँच पर अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। याद रखिए नारियल का बुरादा है, तेज़ आँच पर आप करेंगे ना तो इसमें ऑयल होता है तो जो कि जल जाएगा, इसलिए बिल्कुल धीमी आंच पर इनको बढ़िया से भूनना है। लगभग आप एक से डेढ़ मिनट में ही देखेंगे कि सभी चीज़ों का कलर चेंज हो गया है और बहुत अच्छी भीनी भीनी सी इसकी खुशबू आने लगी है और ना एक चीज़ और होती है, तिल भी यहाँ पर चटर पटर होने लगते हैं, आवाज़ आने लगती है। और लीजिए फाइनली हमारी सभी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो चुकी हैं। देखिए हल्का सा ऑयल भी दिख रहा होगा जो कि नारियल का है, इसलिए वो रिलीज़ हो जाता है। हल्की सी चमक सी आ गई है ना, वो इसीलिए है। बस तुरंत ही गैस को बंद कर देना है ताकि ये जल ना पाए और इनको हमें हल्का सा ठंडा होने देना है। तो इनको हम साइड में रखते हैं। और यहाँ पर मैंने इस तरह का एक स्पैचुला ले लिया है, जो भी आप बोलते हो, छन्नी या जो भी कहते हो वो लेना है। और इसमें ना हम लहसुन को आ, कलियों को रखेंगे और हल्का सा धीमी आंच पर इस तरह से भून लेंगे। तो इससे क्या होगा, सभी कलियाँ रोस्टेड हो जाएंगी। यहाँ पर लहसुन को हल्का सा भूनना इसलिए ज़रूरी है ताकि ये जो हम स्पेशल सी चटनी बना रहे हैं ना, सूखी चटनी, ये ख़राब ना हो, इसको हम महीनों तक स्टोर करके रख सकें। डालने को तो कच्चा भी डाल सकते थे, लेकिन उसकी सेल्फ लाइफ थोड़ी सी कम हो जाती, तो इसलिए लहसुन की कलियों को हमें भून करके ही लेना है। आप चाहे तो इनको तवे पर भी भून सकते थे, बट मैंने शॉर्टकट बना बता दिया, बहुत जल्दी भून जाती हैं। और जब ये कलियां रोस्ट हो जाती हैं ना, तो इनका छिलका भी बड़े आसानी से अलग हो जाता है, मतलब बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। नॉर्मल लहसुन को छीलने में थोड़ा सा टाइम लगता है ना, इनको बिल्कुल नहीं लगेगा, अपने आप ही इसका छिलका अलग हो जाता है। तो बस एक एक करके सारी कलियों को हम यहाँ पर छील लेते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स मेरी आपसे फिर से रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और हाँ, अपना एक प्यारा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर हमने सभी लहसुन की कलियों को अच्छे से छील लिया है। अब हमने यहाँ पर लाल मिर्चों को जो हल्का सा रोस्ट करके रखा था ना, अब क्या करेंगे, इसके डंठल अलग कर देंगे। एक्चुअली मैंने रोस्ट इसलिए किया है, तो रोस्ट करने से इनकी जो सेल्फ लाइफ है वो बढ़ जाती है और दूसरा इनमें थोड़ी सी सीलन आ गई थी, क्योंकि सर्दियों का मौसम चल रहा है ना, तो रखे रखे सीलन आ गई थी। तो हल्का सा रोस्ट करने से इसका जो डंठल है वो आसानी से निकल गया और ये अच्छे से पिस भी जाएंगी। और देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी हैं। तो अब इन मिर्च को डालेंगे हम ग्राइंडिंग जार में और इनको हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे। तो अभी इनको हम बहुत बारीक ग्राइंड नहीं करेंगे, केवल हल्का दरदरा टाइप का पीस लेंगे, यानी कि रेड चिली फ्लेक्स बना लेंगे, क्योंकि अभी हम इसमें और भी चीज़ें डाल के इसको दो तीन बार अभी और पीसना है, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो जो लोग मार्केट से रेड चिली फ्लेक्स लेके आते हैं ना, वो घर पर इस तरीके से रेड चिली फ्लेक्स बना सकते हैं। देखिए मैं दिखाऊंगी अभी आपको, बिल्कुल मार्केट जैसी रेड चिली फ्लेक्स बनके तैयार होगी। देखिए है ना, बिल्कुल बढ़िया कुटी हुई लाल मिर्च। तो फालतू में पैसे बर्बाद मत करना, जब भी ज़रूरत हो घर पे इस तरीके से बना लीजिएगा। चलिए मिर्च को तो हमने क्रश कर लिया था। अब ये जो बची हुई जितनी भी चीज़ें हैं ना, ये ठंडी हो चुकी हैं, तो इनको हम ग्राइंडिंग जार में डालेंगे। साथ ही में हम ये जो लहसुन की कलियां हैं इनको भी डाल देंगे और इनको एक बार हम अच्छे से फिर से ग्राइंड कर लेंगे। तो अभी हमें इसमें कुछ मसाले भी ऐड करने हैं जो कि हम बाद में करेंगे, पहले हम इनको अच्छे से एक बार पीस लेते हैं।
फ्रेंड्स, आप मेरा ये वीडियो भारत के किस हिस्से से, यानी किस राज्य से, किस शहर से देख रहे हैं, अदर कंट्री से देख रहे हैं तो कहाँ से देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं आपके आ, किसी भी एक कमेंट को पिक करूँगी और अपने वीडियो में मेंशन करूँगी। एक्चुअली मैं दो तीन दिन से मैं बहुत बिजी थी, इसलिए वीडियो में मेंशन नहीं कर पाई आपके कमेंट को, बट नेक्स्ट वीडियो से ज़रूर करूँगी, तो आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं हमने सभी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो लगभग यहाँ पर मैं दो चम्मच के करीब नमक ऐड कर रही हूँ। साथ ही में हम एक चम्मच के लगभग इसमें डाल देते हैं काश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर काफ़ी अच्छा आ जाएगा। और ये मैंने ले लिया है एक चम्मच अमचूर पाउडर, इससे खटाई बहुत अच्छी आएगी। साथ में हम हींग डाल देंगे। अब इन मसालों को भी हम एक बार अच्छे से इसी के साथ मिक्स करके चला लेते हैं ताकि अच्छे से मसाले भी मिक्सअप हो जाएं। तो लीजिए भाई, हमारी लहसुन की sukhi chutney बनके बिल्कुल तैयार है। महीनों तक आप इसको स्टोर कर सकते हैं। वैसे तो ये दो महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होती, लेकिन अगर आप थोड़ा सा इसको धूप में रख देंगी ना तो छः महीने तक भी स्टोर कर सकती हैं। इस चटनी के अनेकों फ़ायदे हैं, जैसे घर पे आप बड़ा पाव बना रहे हैं, इडली सांभर बना रहे हैं या सैंडविच, बर्गर, किसी के साथ भी इस चटनी को आप लगाइए। सूखा ही इसको मतलब स्प्रिंकल करके यूज़ करिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। मतलब हर स्नैक्स का स्वाद को बढ़ा देती है। और आप ना इसको पराठा पूड़ी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। सफ़र में ले जाना हो तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। जो लोग चटनी के शौकीन हैं ना, वो इसको सफ़र में भी ले जा सकते हैं। तो वैसे तो ये sukhi chutney है, जैसे भी मन हुआ आप सूखा इसको स्प्रिंकल करके या लगा के रोटी में खा सकते हैं। आप इसको गीला करके भी खा सकते हैं, मतलब जब मर्जी हुई आप इसको गीली चटनी बनाइए और इसका आनंद लीजिए। वो आपको कैसे बनानी है अभी मैं आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो आप चटनी का टेक्सचर देखिए, थोड़ा सा मैंने दरदरा रखा है तभी इसका असली फ्लेवर आता है। और आप इसको एयर टाइट कंटेनर में भर करके आराम से महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। तो एक बार आप बिल्कुल ट्राई करना फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा कमाल की ये चटनी है, किसी भी खाने के जायके को बढ़ा देगी। तो ये सूखी इसलिए रखी जाती है ताकि आप इसको स्टोर कर सकें। अब मान के चलिए आपको इसको गीली चटनी के रूप में खाना है, जैसे नॉर्मल हम लोग बनाते हैं ना चटनी, वो कैसे खाना है तो वो मैं अभी आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले तो मैं बता रही हूँ कि जब भी घर पे सब्जी दाल ना बनी हो, कुछ भी ना हो और आपको ज़ोरों की भूख लगी हो, उठाना दो रोटी, उसमें घी लगाना, घी डालना मतलब पिघला करके, और साथ में ये आधा चम्मच के करीब चटनी डाल देना और दोनों रोटियों को अच्छे से चुपड़ लेना। और इस तरीके से ना आप इन रोटियों को कट्टू करके खाना। आपने खाया है कभी कट्टू करके रोटी को? नहीं खाया है तो आप खा के देखिएगा। हम लोग कभी नमक मिर्च कट्टू करके या बुकनू कट्टू करके खाते हैं। इस बार आप ये sukhi chutney कट्टू करके खाइएगा, कितनी अच्छी लगेगी। चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो बिन भूख के इतना कह देती हूँ, आप चार पाँच रोटियाँ तो ऐसे ही खा जाएंगे। अब बात करते हैं जो लोग गीली चटनी खाते हैं, सूखी नहीं खाते हैं, तो बस इस कहीं पे भी इस सफ़र में है तो थोड़ी सी निकालिए इस चटनी को, थोड़ा सा पानी डालिए, तैयार हो गई हमारी गीली चटनी। सैंडविच, पूड़ी, पराठा किसी के साथ भी इंजॉय करिए। I hope video अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक शेयर करिए। Bye bye.